हआए अससलाम Latka में हम इस वीडियो लेक्ट्र में ये देखेंगे कि काउंटर क्या होता है और काउंटर को किस तरहिके से inplement किया जा सकता है बैसिकली आप एक डिजिटल सर्किट होता है डिजिटल सिक्वेंशल सर्किट होता है जिसमें आपकी वैल्यू काउंट अप हो रही होती है, एकाउंट डाउन हो रही होती है, वो आपके उपर अगर आप काउंट डाउन करना चाहते हैं, अब ही इसमें जो जिकर है वो काउंट अप का है और इसकी जो वैल्यू सैट होती है, या जो इसकी लिमिट होती है, वो इसकी डिजिट से होती है जैसे यहां पर four bit counter है means के हम देख लेते हैं कि कहां से कहां तक जाएगा four bit counter है तो इसका एक जनरल फॉर्मूला था है two पे power and, इससे हमें maximum combination पता चलते है two पे power जब हम four करते हैं, तो इसका output आता है 16 means के यह 16 value तक जाएगा इस 0 से 15 में पर लिखा हुआ है second line में 0 to 15 जाएगा इसकी जो लिमिट है वो 15 तक आएगा इसका मतलब यह जब भी positive edge of the clock आएगी यह अपना count up कर लेगा अगर negative clock आती है यह कोई operation perform नहीं करेगा positive edge of the clock पे अपना operation perform कर रहा होगा count up कर रहा होगा क्योंकि इसमें flip flop use होता है और counter reset हो जाएगा जब reset की value हाई होगी हम इसको erase कर लेते हैं further proceed करने से पहले जैसे इस ब्लॉक में दिखाया गया है एक जी सेट ने गेट है आरस टी एन एक क्लॉग के यहां बबल लगावा है इंडिकेट कर रहा है री सेट निगेट और यह आउट है फूर बिट का आउट पुट आएगा हमारा हम डिजाइन इस ब्लॉक को देखते हुए बनाएंगे और हमारा जो आउटपुट होगा वह टैस बेंच होगी क्योंकि डिजाइन बन गया है डिजाइन को टैस्करने के लिए हम एक टैस्बेंच रिक्वाइड होती हम टैस्बेंच के नदर क्या कर रहोंगे क्लॉग जनरे इसमें काउंटिंग हो रही होगी, अब इस सब के बाद हमने समझ लिया है कि काउंटर कैसे बनाए जाएगा, इसके टैस्ट बेंच कैसे बनेगी, अब हम इसको इंप्लिमेंट करने के लिए विजल स्टूडियो कॉर्ट की तरफ मूव करते हैं, यहां पे सबसे पहले हम आप आपिन फोल्डर करते हैं, यहां पे हम एक फोल्डर बना लेते हैं, आउंटर, अप, इसको आपिन कर लेते हैं, उसके बाद हम यहां पे आगे एक फाइल कर लेते हैं, काउंटर, डाट वी, यहां पे सबसे पहले हम मॉडियूल लिखते हैं, क्योंकि यह मॉडियलर लैंग्विज है, यहां पे आउंटर नाम दे देते हैं, इसको पेस के आर्गुमेंट्स में हम इन्पट आउटपुट डेफाइन कर देते हैं, हमारे डिजाइन में यहां पे दो इन्पट थे, एक आउटपुट था, रिसेट क्लॉग आउट, हम अपने डिजाइन में बता देते हैं, इस टाइप के हमारे पास, इन्पट होंगे, इन्पट से इन्पट, कॉमा आउटपुट बता देते हैं, आउटपट क्योंकि हमारा आउटपुट चार बिट का है, और हम इसको स्टोर कर रहे होंगे, continuously use कर रहे होंगे हमारा जो डेटा है वो स्टोर होगा पहले जीरो हुआ फिर वन हुआ फिर टू होगा थ्री दैन सिक्स्ट फिफटीन तक जाएगा तो इसमें हम वायर यूज नहीं कर सकते हैं अगर आउटपुट जिस आउटपुट आउट डिफाइन करेंगे तो यह बाइ इसके बाद हम क्या करेंगे ऑल्वेस एड़ डरेट पॉजच सी एल के इसका मतलब यह के ऑल्वेस हमेशा चलो जब तक जब पॉजिटिव एज आए मींस जब भी पॉजिटिव एज आएगी क्लॉक की वह यह ब्लॉटपुट वाक रन होगा अधरवाइस नेगड़ेव एज पे यह रन नहीं होगा हमेशा इसमें सबसे पहले रीसेट की कंडिशन हम एड़ कर देते हैं क्योंकि वहां पे रीसेट का एक पूर्ट थी बन बिट बन हो जब रीसेट हाई हो तो हमने क्या करना है आउट इक्वल टू फोर bit 0 as out equal to out plus one bit one you you और हम इस में होता है winter जो भी है वह एक लयन में लिखना है तो आप इसमें डिफाइन ना करें जैसे मैंने यहां पर या इफ के मैंने या राट के बाद चाटि मैंने फ़ायर नहीं किया an मैं यह भी कर सकता था पर फेंट करता एक है लोह भ्याद झाले band यह जब लिखा जाता जब आपकी एक लाइन से ज्यादा आप अपना वैल्यू लिख रहे हो या अपनी जो एक लाइन से ज्यादा लिख रहे हो सिंगल लाइन के अंदर आप विदाउट बिगिन और एंड के प्रॉसीट कर सकते हो आगे यहमारा डिजाइन कंप्लीट हो गया अब हम एक टैस्ट बेंच कर लेते हैं आउंटर अंडर्सकोर टीबी डाट वी मॉड्यूल डिफाइन कर लेते हैं काउंटर अंडर्सकोर टीबी अब यहां पे हम इंपुट पे हमने मापे क्लॉक और रिसेट दी तो यहां पे रैज सी एल के कॉमा इसको हम क्लॉक को जीरो रख लेते हैं और यहां पे हम वायर फूर बिट आउट अब सबस्ब्स पहले क्या करते हैं कि हम इनिशल इंस्टेंट कर लेते हैं अपने डिजाइन को वह कैसे होता है काउंटर ज्फा मॉड्यूल का नाम है डिजाइन का इंडट उसके बाद डॉयट । को इसके जो । के बाद की बैल्यू जो भी जो डॉयव जो के बाद की हो वेरियबल है ये नाम है यह हमारे डिजाइन का नाम है जो इसके अंदर है वो टैस्ट बेंच का नाम है अब हम आरेस टी एन आरेस टी एन लिखते हैं अब डॉट आउट अब हमारी इस्टेंटियेशन हो गई अब हम इनीशियल बिगिन अब डंप फाइल हम एड़ कर लेते हैं कि हमें डंप फाइल की जरूरत है हम उसको चलाएंगे काउंटर डॉट वी सीडी अब फाइल की यह संटेक्स है यह इसलिए यूज़ होता है कि आप का जो आउट पुट है आप उसको वेव फॉर्म की फॉर्म में देख सको अब आलवेज लिकें इसलिए के इकोल टू इनवर्ट सी एल के इसलिए लिखा है कि यह क्लॉक जन्रेट हो रही होगी हमेशा जैसे यहां पर हमने कि टेश बैंच के टीबी काउंटर टेश बैंच की नहीं देखा हम ज्चेल करेंग टैश बैंच में जो हमारे डिजाइन को लाग दे रहा होगा तो हमने यहां पर फ्च्फ्सक्क की जो हर v be होती रहेगी इंवर्ट होती रहेगी जैसे होपर यहां पर हमनेक PP rect थ हैं यहां पर क्या करते हैं कि कौन कौन स्थți वैल्यू कब हमने इन्पुट देनी है हमने क्लॉक दे दी अब हमारा री सेट रह गया है री सेट इक्वल टू वन बिट बन देंगे और इसको देते हैं तोड़ा लॉंग डिले के लिए वह इसलिए देते हैं कि आपका डिजाइन जो है वह स्टेबिल हो जाए कोई भी अन्मॉंटेड या डार अब इसको री सेट वन पर का और पूट जीरो रहेगा अब री सेट जब हम जीरो देंगे तो अपना प्रोसेस स्टार्ट करना शुरू हो जाएगा और पर दिले देते हैं फोर हंड्रेट और हम एंड कर देता हैं फिनिश अब एंड करते हैं बेगन लिख जाते हैं अब हमारा डीजाइन कंप्लीट हो गया है अब हम जाते हैं टर्मिनल के तरफ पर लिखते हैं आई बेरिलाउग माइनस ओ अ आउडाट वीप पी काउंटर और उन्रसकोर टैस बीन्च और फिर इसका डिजाइन का नाम हमने उसके बाद हम लिखते हैं जी टी टी के विफ को ली हमने कंट्रोल टी प्रेस करके अपने counter.vcd की फाइल को slack कर लिया slack करने के बाद हम यहां पर click करने के बाद हमने clock लिका लिए यहां पर डिस्प्लेश पर और reset फिर out फिर इसको हमने क्या करा zoom fit कर लिया यहां से जाने के बाद अब हम देखते हैं कि हमारे पास यहां तक reset था इसको थोड़ा हम बढ़ा लेते हैं जब हमने देखा कि हमारा जब रीसेट वन था तो आउटपुट पर कुछ नहीं आ रहा था जैसे हमने रीसेट यहां पर आके लो किया और क्लॉग आई पॉजिटिव एज आई um हें कांट कि हो गया हमारा यहां पे जीरो ता जीरो से वन हो गया हम से किर जब पॉजिटिश यहां पर आई तो ख़्याओ और जब नेक्स साइκल पॉजिटिव एज आई थ्री उगया प्र यहां पर हए फौर हो गया अब हमने क्लॉग थोड़ी कम दीती 400 सेकिंड टक्ड़ हमारा उट्पुट फूर तक आया है अब हम क्लॉक बढ़ा देते हैं यहां पर जाके टेस्ट बेंच में इसकी क्लॉक देदेते हैं हम सेवंटीन हंड्रेड और फिर इसको सेफ करते हैं पर इसको हम चलाते हैं कि यहां पर के कंट्रोल शिप्ट आर दबाएंगे यह अपडेट होगी हमारे अब यह देख सकते हैं कि यह जो भी हमारा आउटपुट है वह अभी हैक्जाडेसिमल की फॉर्म में आ रहा है हम इसको व्यू में जाके हम डेटा फॉर्मेट यह एडिट में जाके डेटा फॉर्मेट हम इसको डेसिमल भी देख सकते हैं बाइनरी भी देख सकते हम डेसिमल में देख लेते हैं आउट पे क्लिक करके हम जाएंगे एडिट में डेटा फॉर्मेट डेसिमल अब हमारा डेसिमल हो गया मैंने 1700 तक दीती तो यह 1700 तक गया रही है यहां पर क्या हुआ अब रीसेट था कुछ जीरो आ रहा था जैसी रीसेट लो हुआ वन हुआ नेक्स पर टू थ्री फोर फाइफ सिक्स सेवन एट नाइन टैन एलेवन ट्वेल्व थैर्टीन फॉर्टीन फिफ्टीन और जीरो से फिफ्टीन तक ता उसके बाद वो दुबारा अपनी डिफॉल्ट वैल्यू पर आ जाता है रीसेट वो रीसेट जीरो हो गया थोड़ी हमने जादा क्लॉग देदी तो जीरो के बाद दुबारा स्टार्ट हो गया तो इस तरह हम काउंटर डिजाइन करते हैं आज की इस वीडियो में हमने देख लिया के काउं जाया होगा और कोई डिफिकल्टी ना होगा थैंक यू